Hey hello hi everyone, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सबकी स्टडीज बढ़िया चल रही होगी। स्वागत है आपका AFM exam oriented batch के सेकंड लेक्चर के अंदर। मैं हूं CA Rohit Chipper, all India ranker at all levels of CA exam, और मैं आपकी हेल्प करने वाला हूं AFM के एग्जाम में अच्छे मार्क्स सिक्योर करने के लिए। अगर आपने हमारा लेक्चर वन नहीं देखा है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारा लेक्चर वन एक बार ज़रूर देखें। उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हम लोग इस बैच के अंदर क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, कौन-कौन सा मटेरियल हम आपको प्रोवाइड कराएंगे और किस तरह से हम लोग सारे कंसेप्ट्स और सारे क्वेश्चंस क्लास के अंदर सॉल्व करने वाले हैं। तो सारी डिटेल्स हमने लेक्चर वन में कवर की है। इस सेकंड लेक्चर के अंदर हम हमारा Portfolio Management का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। लेक्चर वन में हमने कुछ पार्ट स्टार्ट कर दिया था, बट मेजोरिटी ऑफ पार्ट हम लोग आज के लेक्चर में स्टार्ट करेंगे और कंटिन्यू करने वाले हैं। तो चालू करते हैं हमारे आज के इस लेक्चर को। तो ये हमारे AFM के कंसेप्ट नोट्स हैं जो हमने हमारे लेक्चर वन में कवर किए थे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड है। तो आप लेक्चर वन देखेंगे तो आपको उसमें आइडिया लग जाएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो लेक्चर वन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, और जितने भी नोट्स जो हम लोग आपको प्रोवाइड कराएंगे ये सारे आप हमारे टेलीग्राम चैनल से रेफर कर सकते हैं। तो आप ये नोट कर सकते हैं चैनल का लिंक और आप, अ, टेलीग्राम पे ज्वाइन करके इसको रेफर कर सकते हैं। तो चलते हैं हम लोग हमारे Portfolio Management के चैप्टर के अंदर कि क्या-क्या, अ, चीज़ें हैं इसके अंदर और कैसे हम इसको कवर करेंगे। तो जो फर्स्ट कंसेप्ट है इसका Portfolio Management का, हमने हमारी फर्स्ट क्लास में अ, रेफर किया था और इसका हमने क्वेश्चन भी सॉल्व किया था, टेस्ट नॉलेज का क्वेश्चन नंबर फाइव का वन। अब हम इसके आगे का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। तो Portfolio Management में हमने देखा था कि Portfolio Management का पर्पस क्या होता है। तो इसका पर्पस होता है रिटर्न को मैक्सिमाइज करना और रिस्क को मिनिमाइज करना। बट सर ये रिटर्न क्या होता है और ये रिस्क क्या होती है? तो बहुत ही सिंपल मीनिंग है रिटर्न का और रिस्क का। स्टार्ट करते हैं हम लोग रिटर्न से। तो रिटर्न क्या होता है? जो भी इनकम आपको अपने इन्वेस्टमेंट से होती है वो होता है आपका रिटर्न। तो रिटर्न क्या-क्या हो सकता है? रिटर्न आपका डिविडेंड हो सकता है, आपका रिटर्न आपका जो, जो इन्वेस्टमेंट है उसका वैल्यू एप्रिशिएट हुआ है, मतलब आपने कुछ और प्राइस पे बाई किया था और आज उसका प्राइस बढ़ चुका है, तो जो आपका कैपिटल एप्रिसिएशन है वो भी आपका रिटर्न होता है। प्लस जो आपको इंटरेस्ट मिल रहा है या आपको कोई और इनकम मिल रही है, तो वो सब चीज़ें इसमें रिटर्न होती है। बट इस Portfolio Management के चैप्टर के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर जो रिटर्न रहने वाला है वो रहेगा आपका डिविडेंड प्लस आपका चेंज इन प्राइस। तो इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट होता है आपका रिटर्न। इसको कैलकुलेट कैसे करना है आपको? रिटर्न कैलकुलेशन का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है। आपको आपका डिविडेंड है उसको ऐड करना है, प्लस आपको ऐड करना है आपके प्राइस में जो चेंज हुआ है। तो प्राइस में जो चेंज हुआ है उसके लिए आपको करना है P one minus P zero.
तो P1 one minus P zero मतलब P1 होता है आपका एंड ऑफ द ईयर का प्राइस और P0 है आपका बिगनिंग ऑफ द ईयर का प्राइस। तो dividend plus change in price को ऐड कर दीजिए, उसको डिवाइड कर दीजिए आप आपके बिगनिंग ऑफ द प्राइस से, तो इस तरह आपको मिल जाएगा आपका रिटर्न। तो ये तो हो गया आपका बहुत ही सिंपल कंसेप्ट। अब यहाँ पर आप देखोगे तो हमने यहाँ पर एक मिस्टेक रजिस्टर का पॉइंट लिखा हुआ है कि जब बच्चे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हो सकता है कि कुछ बच्चे ये मिस्टेक अपने एग्जाम के अंदर कर दें। तो ये पॉइंट क्या बोलता है, ये बोलता है if the market price of share is inclusive of bonus debenture, मतलब आपको जो प्राइस दिया है आपके इक्विटी शेयर का उसके अंदर आपके डिबेंचर का प्राइस इंक्लूडेड है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए क्वेश्चन में दिया है कि वन जीरो सिक्स रुपीज का प्राइस है आपके इक्विटी शेयर का और इस प्राइस के अंदर आपका एक डिबेंचर का प्राइस इंक्लूडेड है, तो आपका इसमें डिबेंचर का प्राइस इंक्लूडेड है। तो इस केस के अंदर आपको P0 क्या लेना है, तो जब आपको P0 कैलकुलेट करना है इस केस के अंदर तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है, reduce the value of debenture from the price for calculating the return. तो आपको जो P0 कैलकुलेट करना है उसके अंदर आपको डिबेंचर का वैल्यू लेस करना है। मान लीजिए डिबेंचर का वैल्यू आता है सिक्स यूरो सिक्स रुपीज और इस केस में आपका P0 बन जाएगा वन जीरो सिक्स माइनस सिक्स, तो आपका P0 बनेगा हंड्रेड। तो हंड्रेड आपकी इक्विटी शेयर का वैल्यू है और सिक्स रुपीज जो डिबेंचर का वैल्यू है उसको आपको इसमें से लेस करना है जब आप अपने रिटर्न का कैलकुलेशन करेंगे। तो इसको अगर आपको और डिटेल में समझना है तो इसके लिए हम लोग टेस्ट योर नॉलेज का क्वेश्चन नंबर टू रेफर कर सकते हैं, जिससे हमें और आइडिया लग जाएगा कि ये जो मिस्टेक पॉइंट है इसको, इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है और इसको एग्जाम में किस तरह से यूज हो रहा है। नेक्स्ट पार्ट है यहाँ पर मेथड ऑफ सॉल्विंग का। तो यहाँ पर हमने इस रिटर्न का जो कंसेप्ट है इसका जो क्वेश्चन आएगा उसको सॉल्व कैसे करना है वो भी यहाँ पर दिया है। कभी-कभी स्टूडेंट्स को बहुत प्रॉब्लम होती है कि वो कंसेप्ट पढ़ के जाते हैं एग्जाम में, बट जब क्वेश्चन को स्टार्ट करना होता है तो वो समझ नहीं पाते इसको स्टार्ट कैसे करें। तो उसी के लिए हमने यहाँ पर एक मेथड ऑफ सॉल्विंग का पॉइंट दिया है कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है रिटर्न कैलकुलेशन का तो आपको उस क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको इस तरह का एक टेबल क्रिएट करना है और इस टेबल के थ्रू आपको आपका रिटर्न कैलकुलेट करना है। तो इस टेबल में क्या-क्या चीजें हैं, इस टेबल के अंदर आपका P1 है जो कि आपका पॉसिबल प्राइस या पार्शियल प्राइस है, प्लस यहाँ पर आपका चेंज इन प्राइस है P1 one minus P zero, मतलब आपका जो भी प्राइस में एप्रिसिएशन होगा वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगा। फिर आपका डिविडेंड है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर डिविडेंड लिख लेंगे। और जब आपको रिटर्न परसेंट कैलकुलेट करना है तो आपको क्या करना है, आपको आपका डिविडेंड प्लस आपका चेंज इन प्राइस ऐड करना है, डिवाइड करना है आपको आपके P0 से बिगनिंग ऑफ द प्राइस से, और इस तरह से आपका रिटर्न का परसेंट कैलकुलेट हो जाएगा। तो इस तरह से आपको टेबल क्रिएट करना है और इस टेबल के थ्रू आप आराम से आपका रिटर्न कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया सर रिटर्न। अब रिटर्न के भी होते हैं दो पार्ट, दो तरह के रिटर्न होते हैं। पहला होता है आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न और दूसरा होता है आपका एवरेज रिटर्न। अब सर दोनों में डिफरेंस क्या है, तो दोनों में डिफरेंस बहुत कम है। एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यूज करते हैं जब क्वेश्चन में गिवन हो प्रोबेबिलिटी, और एवरेज रिटर्न हम यूज करते हैं जब हमें गिवन हो हिस्टोरिकल डेटा। तो अगर आप केवल नाम से पढ़ोगे एक्सपेक्टेड रिटर्न कि मुझे क्या एक्सपेक्टेशन है मार्केट से जितना मुझे रिटर्न मिलेगा, अगर मेरी एक्सपेक्टेशन हाई है तो मेरा जो पॉसिबल रिटर्न होगा वो हाई होगा, अगर मेरी एक्सपेक्टेशन कम है कि मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा तो मेरा जो पॉसिबल रिटर्न होगा वो कम होगा। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न वाले क्वेश्चंस में आपको गिवन होता है पॉसिबल रिटर्न प्लस आपको गिवन होती है इसकी प्रोबेबिलिटी। मतलब क्या सर? मतलब मान लीजिए कि आपको लग रहा है कि मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगा, अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म करता है तो आपका पॉसिबल रिटर्न क्या होगा। तो मार्केट का मान लो अच्छा परफॉर्म करने के लिए लिख लेते हैं यहाँ पे गुड परफॉर्मेंस का प्रोबेबिलिटी है point five, let's say point five percent. Point five मतलब क्या हो गया, पॉइंट फाइव मतलब फिफ्टी परसेंट हो गया यहाँ पर। तो पॉइंट फाइव, और जब मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगा तो आपको क्या रिटर्न मिलेगा, तो मान लीजिए आपको रिटर्न मिलेगा टेन परसेंट। तो ये हो गया आपका एक प्रोबेबिलिटी और ये हो गया आपका पॉसिबल रिटर्न। और मान लीजिए मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो मार्केट यहाँ पे पुअर परफॉर्म करेगा, तो इसका प्रोबेबिलिटी भी मान लीजिए आप लिखते हैं पॉइंट फाइव पर पॉइंट फाइव जो कि आपका हो गया फिफ्टी परसेंट, और इसका यहाँ पर मान लीजिए कि आपको रिटर्न मिलने वाला है फाइव परसेंट। तो मार्केट अगर अच्छा मूव करेगा तो आपको मिलेगा टेन परसेंट रिटर्न, और मार्केट अगर अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा तो आपको मिलने वाला है फाइव परसेंट। तो इस तरह से आपको गिवन होगा एग्जाम के अंदर कि क्या प्रोबेबिलिटी है और क्या पॉसिबल रिटर्न है, इसके बेसिस पर आपको कैलकुलेट करना होगा आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न। ये सेम चीज हम लोग हम देखने वाले हैं क्वेश्चन के थ्रू, ताकि आपको और अच्छा अंडरस्टैंडिंग मिले कि इस कंसेप्ट को आपको क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करना है। तो ये हो गया आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब इसको रीड कर लेते हैं। इसका मतलब क्या है, expected return sigma P X. Sigma का मतलब होता है sum of P X, P मतलब प्रोबेबिलिटी, एक्स मतलब एक्सपेक्टेड रिटर्न। सेम यहाँ पर एक्सप्लेन किया है sum total of probability multiply by annual return और यहाँ पर पॉसिबल रिटर्न। तो आपको प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई करना है आपके पॉसिबल रिटर्न से और आपको मिल जाएगा यहाँ पर आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब इसका भी यहाँ पर मेथड ऑफ सॉल्विंग दिया है कि क्वेश्चन अगर पूछता है कि आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करना है तो आप ये टेबल यूज कर सकते हैं, जहां पर आपको फर्स्ट कॉलम में डालना पड़ेगा पॉसिबल रिटर्न और नेक्स्ट कॉलम में आपको डालना पड़ेगा आपका प्रोबेबिलिटी। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट, दोनों को आप सम कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न का आंसर। ये हो गया आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न। नेक्स्ट है आपका एवरेज रिटर्न। तो सर एवरेज रिटर्न क्या होता है? तो एवरेज रिटर्न क्या होता है, इसमें आपको दिए होते हैं ईयर वाइज रिटर्न्स, और ईयर वाइज रिटर्न्स को आपको ऐड करना है और उसको डिवाइड करना है नंबर ऑफ ईयर से, ताकि आपको मिल जाए एक एवरेज रिटर्न। मान लीजिए कि जैसे मेरे पास तीन ईयर का डेटा है, ईयर वन, year two and year three. Year one में मैंने टेन परसेंट कमाए, ईयर टू में मैंने ट्वेंटी परसेंट कमाए और ईयर थ्री में मैंने थर्टी परसेंट कमाए। तो अगर मैंने तीन साल में अलग अलग अमाउंट कमाए हैं और मेरे को एक एवरेज निकालना है तो इन तीनों का एवरेज कैसे निकालेंगे, तीनों को ऐड कर दीजिए। तो तीनों को ऐड करने पे आपका आएगा सिक्सटी और कितने साल का डेटा है ये, तीन साल का डेटा है, तो उसको डिवाइड बाय थ्री कर देंगे तो मेरा एवरेज इसमें बैठेगा ट्वेंटी परसेंट का एवरेज रिटर्न। तो ये होता है आपका एवरेज रिटर्न। ये यूज होता है जब आपको गिवन हो हिस्टोरिकल डेटा। हिस्टोरिकल डेटा मतलब आपको ईयर वाइज रिटर्न गिवन है और ईयर वाइज रिटर्न के बेसिस पे आपने कैलकुलेट किया है यहाँ पर आपका एवरेज रिटर्न। इसका फॉर्मूला भी सेम दिया है यहाँ पर, average return sigma X divide by N, जहां पर एक्स क्या है आपका एनुअल रिटर्न और सिग्मा मतलब सम करना है, तो आपको अपने सारे एनुअल रिटर्न्स का सम करना है, डिवाइड करना है आपको नंबर ऑफ एनुअल रिटर्न या फिर नंबर ऑफ ईयर्स के साथ। तो ये हो गया आपका एवरेज रिटर्न का सिंपल सा फॉर्मूला और कंसेप्ट। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। अब रिस्क क्या होता है, हमने रिटर्न तो समझ लिया कि पोर्टफोलियो में हमें रिटर्न को मैक्सिमाइज करना है, बट पोर्टफोलियो में जब हम रिटर्न की बात कर रहे हैं तो उसमें रिस्क की बात करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें हमारा रिस्क करना है मिनिमाइज। तो जनरली रिस्क क्या होता है, नॉर्मल शब्दों में हम समझें, जो भी अनसर्टेनिटी है मार्केट में वो होती है आपकी रिस्क। मतलब कल क्या हो जाएगा मार्केट में, क्या मार्केट गिर जाएगा या मार्केट बढ़ जाएगा, तो वो ही है आपका रिस्क। ऐसा नहीं कि केवल नेगेटिव साइड ही आपका रिस्क है कि मार्केट गिरेगा तो ही मुझे रिस्क है, लेकिन रिस्क का मतलब है अनसर्टेनिटी। अगर मार्केट बहुत ज्यादा बढ़ता है तो भी रिस्क है, बहुत कम बढ़ता है तो भी रिस्क है। तो रिस्क का मतलब है आपका अनसर्टेनिटी या फिर आपका डेविएशन फ्रॉम योर एनुअल और योर एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका डेफिनेशन क्या है, deviation of actual oblique possible return from the expected return. जैसे हमने यहाँ पर कैलकुलेट किया हमारा एवरेज रिटर्न, अब इस एवरेज रिटर्न का डेविएशन कितना है एक्चुअल से, तो यहाँ पर एक्चुअल मान लीजिए टेन था तो डेविएशन कितना हो गया ट्वेंटी और टेन का डेविएशन हो गया टेन परसेंट का डेविएशन। यहाँ पर सेकेंड ईयर का ट्वेंटी था तो ट्वेंटी और ट्वेंटी का डेविएशन कितना है जीरो, और अगेन थर्टी और ट्वेंटी का जो डेविएशन है वो है माइनस टेन। तो इस तरह से हमारा जो डेविएशन है एक्चुअल का और हमारे एक्सपेक्टेड या फिर एवरेज का, वो होता है हमारा रिस्क। अब रिस्क के भी होते हैं बहुत सारे पार्ट कि रिस्क को कैसे मेजर करें। तो सबसे बढ़िया तरीका होता है रिस्क को मेजर करने का, वो होता है वेरिएंस प्लस स्टैंडर्ड डेविएशन। तो दोनों सर चीजें क्या है, वेरिएंस क्या है सर, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, तो दोनों बहुत ही सिमिलर चीजें हैं, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है दोनों का। सबसे पहले बात करते हैं वेरिएंस पे। तो वेरिएंस क्या है, वेरिएंस है variability of possible oblique annual returns from the expected oblique average return, और ये होता है आपका मेजर ऑफ टोटल रिस्क। तो जो भी आपका वेरिएबिलिटी है एक्चुअल और पॉसिबल रिटर्न का फ्रॉम योर एक्सपेक्टेड और एवरेज रिटर्न, वही आपका वेरिएंस है कि कितना ज्यादा डिफरेंस हो सकता है आपके एवरेज Return में से और पॉसिबल Return में से। तो ये वेरिएंस, वेरिएंस आपका मेजर करता है जो आपका डेविएशन है एक्चुअल का और आपके एवरेज का। इसका फॉर्मूला क्या है? तो इसका फॉर्मूला बहुत सिंपल है। इसमें आपको क्या करना है, वेरिएंस इक्वल टू सिग्मा, मतलब सम करना है आपको x माइनस एक्स बार का स्क्वायर। तो x क्या है यहाँ पर, x है यहाँ पर आपका पॉसिबल Return और x बार क्या है, x बार है आपका यहाँ पे एक्सपेक्टेड Return. जब आप x माइनस एक्स बार कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि कितना डिफरेंस है आपके एवरेज में और आपके पॉसिबल में, मतलब जो आपका एवरेज Return है और आपका एनुअल Return है दोनों में कितना डिफरेंस है वो आपने ले लिया। अब आपने उस डेविएशन का कर दिया है स्क्वायर। तो ये स्क्वायर करने का भी एक बहुत बड़ा पर्पस है कि यहाँ पर स्क्वायर क्यों किया जा रहा है, क्योंकि स्क्वायर करने का पर्पस ये है ताकि हम लोग जो डेविएशन है उसको इजीली मेजर कर पाए। अगर हम लोग स्क्वायर नहीं करते हैं तो हो सकता है कि कुछ डेविएशन पॉजिटिव हो, कुछ डेविएशन यहाँ पर नेगेटिव हो, तो पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन एक दूसरे को ऑफसेट कर देंगे और उस केस में हम लोग जो वेरिएबिलिटी है या डेविएशन है उसको ढंग से मेजर नहीं कर पाएंगे। तो पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को ऑफसेट नहीं करें, इसीलिए हम लोग यहाँ पर इसका स्क्वायर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने डेविएशन किया, डेविएशन का हमने यहाँ पर स्क्वायर कर लिया। अब इस डेविएशन के स्क्वायर को हमको मल्टीप्लाई करना है हमारे प्रोबेबिलिटी से। तो जैसे ही आप इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा ये वेरिएंस। तो डेविएशन का स्क्वायर माइनस प्रोबेबिलिटी, इन दोनों का आपको करना है सम, तो आपको मिल जाएगा आपका वेरिएंस का नंबर। तो यहाँ पर सेम चीज दी है कि पी एक्स का मतलब है प्रोबेबिलिटी ऑफ Return. अब सर इसका क्वेश्चन आएगा तो इसको सॉल्व कैसे करना है, तो इसके लिए हमने यहाँ पर आपको दिया है मेथड ऑफ सॉल्विंग कि क्वेश्चन में पूछा है कि वेरिएंस कैसे कैलकुलेट करें, तो आपको इस टेबल का फॉर्मेट याद रखना है। आप इस टेबल को बना के आइए, इसमें आप केवल वैल्यू पुट करिए और आपको आंसर मिल जाएगा। आपको सबसे पहले आपके सारे पॉसिबल Return नोट करने हैं, आपको सारी प्रोबेबिलिटी नोट करनी है। तो ये दोनों चीजें आपको आपके क्वेश्चन के अंदर मिलेगी, पॉसिबल Return प्लस प्रोबेबिलिटी। आपको कैलकुलेट करना है आपका डेविएशन। तो डेविएशन के लिए पहले आपको कैलकुलेट करना है आपका एक्स बार। एक्स बार मतलब आपको आपका एवरेज या फिर एक्सपेक्टेड Return कैलकुलेट करना है। दोनों का जो डिफरेंस है वो आपका डेविएशन है। फिर उस डेविएशन का करना है आपको स्क्वायर। स्क्वायर हम क्यों कर रहे हैं, ताकि पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन एक दूसरे को ऑफसेट ना करे या उनका इंपैक्ट खत्म ना करे, इसलिए हमने यहाँ पर कर दिया है स्क्वायर। और अब ये जो आ गया है अमाउंट, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए आपके प्रोबेबिलिटी से, तो b इंटू सी स्क्वायर, तो आपका आ जाएगा यहाँ पर ये वेरिएंस का नंबर। इसका आप सम कर दीजिए, आपको मिल जाएगा आपका वेरिएंस। तो ये तो हो गया वेरिएंस जब आपको प्रोबेबिलिटी वाला डेटा गिवन हो कि आपको पॉसिबल रिटर्न्स प्लस आपको उसकी प्रोबेबिलिटी गिवन है। बट सर अगर हिस्टोरिकल डेटा गिवन है, अगर आपको ईयर वाइज Return गिवन है तो उसका कैसे कैलकुलेट करोगे? तो सर उसके लिए भी बहुत सिंपल फॉर्मूला है। आपको आपका सबसे पहले एवरेज Return कैलकुलेट करना है जैसा हमने ऊपर पढ़ा, फिर आपको उसमें से उसका डेविएशन कैलकुलेट करना है। तो एनुअल Return आपका हो गया, उसमें से माइनस कर दीजिए आप आपका एक्सपेक्टेड या फिर आपका एवरेज रिटर्न। अब अगेन इसका भी इम्पैक्ट आपका ऑफसेट ना करे इसलिए स्क्वायर कर दीजिए और इसका आप कर दीजिए सम। तो इसको जैसे आप सम करेंगे इसके बाद आपको इसको डिवाइड करना है नंबर ऑफ ईयर से ताकि आपका एक वेरिएंस कैलकुलेट हो पाए। तो यहाँ पर सेम फॉर्मूला गिवन है कि variance equal to sigma sum of deviation x minus x bar का square divide by number of year. तो annual return, average return and the number of annual year. तो ये तीनों चीजों मिलकर यहाँ पर हमने कैलकुलेट किया है आपका वेरिएंस का फॉर्मूला। ये आपका हो गया वेरिएंस। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। तो इसका भी मेथड ऑफ सॉल्विंग हमने दिया है कि एग्जाम में आए तो कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले आपको पास्ट ईयर रिटर्न लेने हैं, फिर आपको डेविएशन लेना है। डेविएशन आप कैसे कैलकुलेट करोगे, पहले आपको कैलकुलेट करना है आपका एवरेज रिटर्न, एवरेज रिटर्न और आपके पास्ट ईयर रिटर्न का डिफरेंस जो है वो आपका डेविएशन बनेगा। उन दोनों का स्क्वायर कर दीजिए तो आपका मिल जाएगा यहाँ पे आपका डेविएशन का स्क्वायर। उन सबका आपको सम करके डिवाइड बाय एन करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे आपका वेरिएंस का नंबर। फिर स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, तो वेरिएंस जो आपका नंबर है वो आपका स्क्वायर में था, तो जो भी आपका वेरिएबिलिटी है वो आपका स्क्वायर में है। तो अगर आपने उस वेरिएबिलिटी को अंडर रूट कर दिया या उसका स्क्वायर निकाल दिया तो आपको मिल जाएगा आपका वेरिएंस। तो वेरिएंस का आप जैसे अंडर रूट करते हैं तो आपको मिलता है वेरिएंस। सेम फॉर्मूला यहाँ पर गिवन है कि sigma x minus x bar का whole square divide by n, मतलब यहाँ पर वेरिएंस कैलकुलेट किया है और यहाँ पर भी वेरिएंस कैलकुलेट किया है। तो वेरिएंस का आपको करना है अंडर रूट ताकि आपको मिल जाए स्टैंडर्ड डेविएशन। यहाँ पर इसका नॉर्मल मीनिंग पढ़ लेते हैं। तो standard deviation of the return will be the positive square root of the variance and is generally represented by the sigma. तो सर एक्चुअली स्टैंडर्ड डेविएशन होता क्या है, तो आप अगर नाम से ही पढ़ने समझने की कोशिश करेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब क्या स्टैंडर्ड डेविएशन है आपके एक्चुअल रिटर्न का और आपके एवरेज रिटर्न का, मतलब एक्चुअल और एवरेज में कितना डिफरेंस हो सकता है, इसका एक स्टैंडर्ड बताइए। मान लीजिए अगर आपका स्टैंडर्ड डेविएशन आता है फाइव परसेंट, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि आपके जो भी एक्चुअल रिटर्न्स है और जो आपका एवरेज रिटर्न है उसमें पांच परसेंट तक का स्टैंडर्ड डिफरेंस हो सकता है। जैसा हमने ऊपर के एग्जाम्पल में देखा था कि ये मेरे पास तीन आ, साल के नंबर है, ten percent, twenty percent and thirty percent, तो इसका एवरेज आया मेरा ट्वेंटी परसेंट। अब ट्वेंटी परसेंट का डेविएशन कितना है, ईयर वन में है टेन और ट्वेंटी का टेन परसेंट का, फिर ट्वेंटी और ट्वेंटी का जीरो, ट्वेंटी और थर्टी का टेन परसेंट। तो यहाँ पर आप देखोगे तो एक एवरेज अगर आप डेविएशन निकालोगे तो वो टेन परसेंट आता है। तो यही डेविएशन आपका स्टैंडर्ड डेविएशन डिफाइन करता है कि आपका एवरेज और आपका एनुअल कितना डेविएट करते हैं एक दूसरे से, उन दोनों में एक दूसरे से कितना डिफरेंस है। तो यही आपका होता है स्टैंडर्ड डेविएशन।
तो ये तो हो गया हमारा कंसेप्ट। तो अभी हमने चार कंसेप्ट पढ़ लिए हैं फटाफट से। पहला हमने पढ़ा है Return, फिर हमने पढ़ा है दो तरह के Return, एक्सपेक्टेड Return जो प्रोबेबिलिटी में काम आता है, एवरेज Return जो आता है आपके हिस्टोरिकल डेटा में, फिर हमने पढ़ा Risk के बारे में। तो Risk कैसे कैलकुलेट होती है, Risk होती है कैलकुलेट आपके वेरिएंस से प्लस आपके स्टैंडर्ड डेविएशन से। अब यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर हाईलाइटेड कलर में हमने लिख रखा है कि ये जब कंसेप्ट आप पढ़ लो तो आपको सॉल्व करने हैं टीवाई के क्वेश्चन वन और टू। जब आप रिवाइज कर रहे होंगे तो आप चाहे तो सारे कंसेप्ट एक साथ रिवाइज करके सारे क्वेश्चन एक साथ सॉल्व कर सकते हैं, या फिर आप कंसेप्ट पढ़ते ही उसका क्वेश्चन रिवाइज कर लीजिए ताकि कंसेप्ट और ज्यादा आपका स्ट्रांग हो जाए। तो हम लोग चलते हैं हमारे टीवाई के वन और टू पे, जिसको हम पढ़ेंगे और सॉल्व करेंगे ताकि ये जो कंसेप्ट हमने पढ़े हैं उसका एप्लीकेशन हमको समझ में आए। तो मैं आपको लेके चलता हूँ स्टडी मैट पे हमारे। तो ये हो गया हमारा स्टडी मैट। अब यहाँ पर पेज नंबर 296 पर स्टार्ट होता है आपका पोर्टफोलियो का चैप्टर के क्वेश्चंस। तो मैं फटाफट से आपको पेज नंबर 296 पे लेके चल रहा हूँ। ये हो गया आपका पेज नंबर 296। इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें हम लोग यूज करने वाले हमारे रिटर्न्स और इसका कंसेप्ट। तो यहाँ पर लिखा है the stock costing rupees 120 pays no dividend, मतलब यहाँ पर डिविडेंड जीरो है तो डिविडेंड का यूज नहीं होगा Return के Return कैलकुलेशन के फॉर्मूला में। यहाँ पर दिया है स्टॉक कॉस्टिंग रुपीज 120, मतलब स्टॉक का कॉस्ट है 120, तो ये हो जाएगा हमारा P0 का वैल्यू। तो जब भी आप भी अपने एग्जाम में कभी कोई क्वेश्चन पढ़े, जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे उसको आप यहाँ पर हाईलाइट कर दीजिए ताकि ये जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं आपके सॉल्यूशन में मिस ना हो जाए और आप जब भी सॉल्व करें आपसे सिली मिस्टेक ना हो इनको इग्नोर करके। तो यहाँ पर जैसे लिखा है स्टॉक कॉस्टिंग 120, हमने नोट कर लिया P0 और नो डिविडेंड मतलब यहाँ पर कोई भी डी नहीं होगा। द पॉसिबल प्राइसेस, यहाँ पर पॉसिबल प्राइसेस गिवन है that the stock might sell for at the end of the year with the respective probabilities. तो यहाँ पर पॉसिबल प्राइसेस है जो कि स्टॉक सेल करेगा at the end of the year. At the end of the year से ही हमें क्लिक हो जाना चाहिए कि ये जो नंबर्स या जो ये जो प्राइस है वो हमारे P1 है। तो P1 हमारे पास है, P0 हमारे पास है, D हमेशा जीरो रहेगा। हम लोगों का अब इसका कैलकुलेट करना है Return. तो Return कैलकुलेशन के लिए चलते हैं हम लोग आ, हमारे एक्सेल के ऊपर। तो जो भी कैलकुलेशंस है मैं ट्राई करूंगा कि हम लोग उसको एक्सेल में करें ताकि आपका टाइम सेव हो सके। एक्सेल में जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो आपको सारे के सारे फॉर्मूला इजीली दिखते हैं कि कहाँ पर हमने क्या फॉर्मूला लगाया है। प्लस अगर आपको कोई रिपीटेटिव कैलकुलेशन करना है बार बार तो आप उसको इजीली एक्सेल के थ्रू फास्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए हम लोग एक्सेल का यूज़ करने वाले हैं ताकि आपका टाइम कम लगे, प्लस आप सारे कैलकुलेशन आराम से देख पाए और आप कंसेप्चुअली क्वेश्चन को अच्छे से समझ पाए। तो हम लोग चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। हमें कैलकुलेट करना है इसमें Return. तो मैं आपको वापस लेके चलता हूँ स्टडी मैट पे। यहाँ पर हमें गिवन है P1 और P0, तो हमें पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा Return. यहाँ पर कोई भी Return गिवन नहीं है कि इस प्राइस पे क्या Return है या फिर क्या नहीं है, तो सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना है इसमें Return. तो मैं आपको लेके चलता हूँ एक्सेल पे वापस। Return कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लेना है हमारा P1। तो P1 हमारा है price at the end of the year. Question में गिवन भी है हमारा पूरा P1 का रेंज, तो इसको हम वहां पर कॉपी कर लेते हैं पूरा। चालू होता है 115 से 120, 125, 130, 135 एंड 140। तो ये हो गया हमारा P1। अब हमें लेना है हमारा P0। इसमें P0 given है 120, तो सेम हम यहाँ ले लेंगे P0। यहाँ पर सबके लिए रहेगा P0 same 120। और अब हमें लेना है P1 minus P0। तो P1 P P1 minus P0 क्या है, आपका कैपिटल एप्रिसिएशन, मतलब आपका प्राइस कितना बड़ा है वो हमें पता लगेगा P1 minus P0 से। तो यहाँ पर हम लेंगे हर प्राइस के आगे P1 minus P0। तो पहले के सामने ये हमारे नेगेटिव में आया है, मतलब प्राइस कम हुआ है और Return हमारा यहाँ पे नेगेटिव रहने वाला है। तो ये हो गया हमारा सबका P1 minus P0। हमारे केस में D0 है, मतलब डिविडेंड हमेशा जीरो रहा है, तो मैं इसको यहाँ पर नहीं नोट करूंगा। नेक्स्ट पार्ट में हम कैलकुलेट कर रहे हैं अब यहाँ पर Return. तो Return का फॉर्मूला क्या था कि जो भी प्राइस में चेंज हुआ है उसको डिवाइड करना है हमें P0 से। तो सेम मैं यहाँ पे फॉलो करूंगा, प्राइस में जो चेंज हुआ है डिवाइड बाय P0, और यहाँ पर इसको हम कर देंगे सेम जगह कॉपी पेस्ट। तो इस एक्सेल में आप इजीली देख सकते हैं कि क्या फॉर्मूला हमने लगाया है कि हमने यहाँ पर चेंज इन प्राइस को डिवाइड किया है P0 से और यहाँ पर हमें मिल चुका है Return. अब इस Return को मैं कन्वर्ट करता हूँ परसेंट में यहाँ पर, ताकि थोड़ा समझने में ईजी रहे। तो ये हो गया आपका परसेंट इस क्वेश्चन के। तो हमारे पास अब Return परसेंट तो आ गए हैं। अब हमें कैलकुलेट करना है इसमें एक्सपेक्टेड Return. तो एक्सपेक्टेड Return कैसे कैलकुलेट करेंगे हम लोग, वही हम यहाँ देखते हैं। तो एक नई टेबल और क्रिएट करता हूं मैं। तो इस टेबल में हम लोग सेम Return में इसको कन्वर्ट कर देते हैं। इसको Return में कन्वर्ट करना है यहाँ से।
तो ये आपका रिटर्न आ चुका है और क्वेश्चन में हमें गिवन है प्रोबेबिलिटी। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए प्रोबेबिलिटी भी साथ में। तो ये क्या है, point one point one, point two point three, point two point one. Okay, so मैं सेम यहाँ कॉपी कर लेता हूँ आपके लिए, point one point one, point two point three, point two and point one. तो ये हो गए आपके तीनों आ, सारी प्रोबेबिलिटी। यहाँ पर हम नोट कर लेते हैं प्रोबेबिलिटी। अब हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हमें लेना पड़ेगा यहाँ पर प्रोडक्ट। तो दोनों का प्रोडक्ट जो आएगा वो आएगा आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न का आंसर। तो रिटर्न मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी, इसको आप कर दीजिए टोटल। इसको मैं कन्वर्ट करता हूँ हमारे परसेंट के अंदर फिर से, और इसका जैसे आप सम करोगे तो ये होता है आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न का आंसर। तो 7.08% है आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, और क्या पूछा है क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर हम नोट कर लेते हैं हमारा आंसर 7.08%, 7.08% हमारा आंसर है। Calculate standard deviation of returns. अब हमें कैलकुलेट करना है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ रिटर्न। मैं थोड़ा आपके लिए जूम कर देता हूं ताकि आपके लिए देखने के लिए इजी रहे। अब स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए हमें क्या करना है, अगेन हमें सेम प्रोसेस फॉलो करना है। हमें चाहिए सेम रिटर्न एंड प्रोबेबिलिटी, तो मैं सेम यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ। अब नेक्स्ट पार्ट है, यहाँ पर हमें चाहिए होगा डेविएशन। तो डेविएशन क्या होता है, हमारे रिटर्न का और एक्सपेक्टेड रिटर्न का डिफरेंस। तो यहाँ पर लिखते हैं डेविएशन। अब डेविएशन हमें लेना है रिटर्न माइनस हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो ये सेम डेविएशन हम यहाँ कॉपी कर लेंगे फॉर्मूला। तो ये हो गया हमारा डेविएशन। अब नेक्स्ट पार्ट होता है हमें डेविएशन का करना है स्क्वायर। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर, जब भी हम लोग कैलकुलेशन करते हैं यहाँ पे, तो स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेशन के लिए हमें परसेंट की जगह एब्सोल्यूट फिगर लेने पे ज़्यादा एक्यूरेट आंसर मिलता है। तो यहाँ पर ICAI भी हमेशा परसेंट की जगह एब्सोल्यूट फिगर लेता है स्टैंडर्ड डेविएशन के कैलकुलेशन के लिए। तो मैं यहाँ पर भी सारे फिगर्स को एब्सोल्यूट नंबर्स में कन्वर्ट कर देता हूँ।
तो इसको हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं एब्सोल्यूट नंबर के अंदर। तो ये हो गया आपका एब्सोल्यूट नंबर, मतलब जो परसेंट में था पहले ऊपर जैसे ये, तो मैंने उनको कन्वर्ट कर दिया है अब एब्सोल्यूट नंबर में। सेम चीज़ यहीं पे, यहाँ पे भी फॉलो करनी है हमें, इनको हम कन्वर्ट कर देंगे एब्सोल्यूट नंबर में। तो ये हो गया आपका डेविएशन का नंबर। अब इस डेविएशन का हमें करना है स्क्वायर, इसको भी हमें करना पड़ेगा हंड्रेड से मल्टीप्लाई। तो ये जो सेवन पॉइंट ज़ीरो एट हमारा नंबर आया है, ये इससे हमें डेविएशन लेना है, तो इसको हम सही कर देते हैं यहाँ पर सी नाइन्टी। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने यहाँ पर हमारे जो रिटर्न है उसको माइनस किया है, उसमें से हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो ये हमारा डेविएशन आया है कि जो हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न है सेवन पॉइंट ज़ीरो एट का, वो कितना दूर है हमारे नेगेटिव रिटर्न फोर पॉइंट वन सेवन से, वो है माइनस इलेवन पॉइंट्स। तो ये हमारा डेविएशन आ चुका है। इसको मैं सब जगह कॉपी कर देता हूँ इस फॉर्मूले को, ताकि हर रिटर्न के आगे हमें डेविएशन मिल जाए। जैसे अगर यहाँ पर जीरो रिटर्न है तो हमारा डेविएशन जो हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न है वही अमाउंट बन जाएगा। अब इसका हमें स्क्वायर चाहिए होता है वेरिएंस कैलकुलेशन के लिए, तो इसको मैं इसी से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा इसका स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा डेविएशन का स्क्वायर। अब नेक्स्ट और लास्ट पार्ट जो हमारा रहता है वेरिएंस कैलकुलेशन के लिए, हमें हमारे डेविएशन के स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है हमारे प्रोबेबिलिटी के साथ। तो deviation square multiply by probability कर देंगे यहाँ पर, और इसको कर देंगे यहाँ तक पेस्ट। और अब इसका जो भी सम आएगा वो होगा आपका वेरिएंस, और इसका स्क्वायर रूट करेंगे हम लोग तो ये आ जाएगा हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्क्वायर रूट करने का फॉर्मूला क्या होता है एक्सेल में, हमें उसकी पावर वन बाई टू करनी पड़ती है जिससे हमारा स्क्वायर रूट आ जाए। आपको आपके कैलकुलेटर में स्क्वायर रूट का सिंपल ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इतना पावर लगाने की जरूरत नहीं है। आप जो भी आपका वेरिएंस है उसका आप अंडर रूट करिए और आपका आंसर मिल जाएगा। तो ये है आपका वेरिएंस और ये है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन। तो ये दोनों हमने कैलकुलेट कर लिए हैं। और जब आप लोग इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इसको एक्सेल में प्रैक्टिस नहीं करना है। एक्सेल में हमने यहाँ पर इसीलिए किया है ताकि आपका टाइम बच सके, आप फॉर्मूला इजीली समझ पाए और जो रिपीटेटिव कैलकुलेशन है जो हमें बार बार करनी पड़ती है वो थोड़ी सेव हो जाए। तो इसका आंसर हमने कैलकुलेट कर लिया है कि सेवन पॉइंट ज़ीरो एट हमारा एक्सपेक्टेड है और हमारा जो वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन है वो थर्टी फोर पॉइंट एट नाइन और फाइव पॉइंट नाइन जीरो है। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। हम लोग फटाफट से ICAI का आंसर भी वेरीफाई करते हैं कि ICAI ने किस फॉर्मेट में आंसर लिखा है। तो हमारे सारे आंसर ICAI के फॉर्मेट में ही होंगे। जस्ट फॉर योर कंसर्न मैं आपको एक बार फटाफट से ICAI का आंसर भी दिखा देता हूं ताकि आपको भी एक बार कॉन्फिडेंस आ जाए कि हम लोग जो आंसर का पैटर्न फॉलो कर रहे हैं वो ICAI का सेम है, और आपको अगर ICAI के फुल मार्क्स चाहिए पेपर में तो आपको सेम पैटर्न फॉलो करना चाहिए।
तो हम लोग अब आंसर पार्ट पे आ चुके हैं। सबसे पहले ICAI ने क्या किया है, पॉसिबल प्राइस लिए हैं, फिर उसका डिफरेंस लिया है P one minus P zero और फिर उसका रिटर्न कैलकुलेट किया है। सेम चीज़ आप देखोगे तो हमने भी सबसे पहले यहीं से स्टार्ट किया है कि हमने पहले P1 लिया है, P1 one minus P zero क्या है और फिर उसका रिटर्न हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया है। अब नेक्स्ट पार्ट में क्या किया है, यहाँ पर पॉसिबल रिटर्न जो ऊपर से आया है सारा का सारा 4.17 से लेके यहाँ तक का, तो ये सारा का सारा पॉसिबल रिटर्न हमने यहाँ पर लिया है, प्लस इसका प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट किया है। हमने भी सेम चीज़ फॉलो किया है यहाँ पे, रिटर्न को मल्टीप्लाई किया प्रोबेबिलिटी से और हमने आंसर आया 7.08 का। तो सेम आंसर हमारा भी मैच होता है यहाँ पर ICAI के आंसर से। अब नेक्स्ट पार्ट जो था स्टैंडर्ड डेविएशन का कैलकुलेशन, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ फॉलो हुई है कि हमने यहाँ पर रिटर्न और प्रोबेबिलिटी साथ में दिया है। नेक्स्ट चीज जो कैलकुलेट हुआ है वो डेविएशन, डेविएशन का स्क्वायर और इन दोनों का product, deviation square into probability, तो आपका आया है यहाँ पे नंबर, और ये है आपका वेरिएंस जिसको आप करेंगे अगर अंडर रूट तो आपका आंसर आ जाएगा एस डी का 5.908। तो सेम आंसर हमारा भी आया है यहाँ पर 5.908 और 34.89। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें हमने कैलकुलेट किया हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरिएंस और expected return as well as the return, जिससे हमारे एक बार सारे कंसेप्ट थोड़ी ब्रश अप हो गए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और उसको भी करते हैं हम लोग सॉल्व। तो स्टडी मैथ्स के क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं फटाफट से ऊपर की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, वो भी बहुत हद तक सिमिलर है, उसमें कुछ कंसेप्ट नया है जो हम चेक करेंगे अभी। तो चलते हैं इस क्वेश्चन में। इसमें क्या बोला गया है, following information is available in respect of expected dividend, market price and market condition after one year. तो आफ्टर वन ईयर है तो P1 और डी रहेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर मार्केट कंडीशन दी है गुड, नॉर्मल, बैड। प्रोबेबिलिटी है आपकी 25%, 50%, 25%। मार्केट प्राइस गिवन है 115, 107 और 97 और डिविडेंड पर शेयर भी यहाँ पर हमको गिवन है। अब क्वेश्चन में आगे क्या बोला है, existing market price. Existing market price हमेशा होता है हमारा P zero of equity share is 106, मतलब यहाँ पर 106 का मार्केट प्राइस है हमारे इक्विटी शेयर का। फेस वैल्यू यहाँ पर वन है, बट फेस वैल्यू हमारे रिलेवेंट नहीं होता है, फेस वैल्यू भले इसका कुछ भी हो। Which is come of ten percent bonus debenture of rupees six each, मतलब ये जो इक्विटी शेयर है इसके अंदर हमें टेन परसेंट बोनस डिबेंचर भी मिला हुआ है mister X finance company limited का, जिसने अपना बायबैक भी हमको ऑप्शन दिया है। Find out the expected return, हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करना है। वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न, तो वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न क्या होता है, तो आपका वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न और कुछ नहीं, आपका वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन ही है, तो वही हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है। Of the equity share if buyback offer is accepted by the investor. तो अगर बायबैक एक्सेप्ट हो जाता है तो हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न और वेरिएबिलिटी कैलकुलेट करना है। और लास्ट में हमसे पूछा है also advise whether to accept buyback और नॉट, तो बायबैक ऑप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये भी हमारे पास क्वेश्चन है।
चलते हैं हम इसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन पे। पहले हमें कैलकुलेट करना है इसका एक्सपेक्टेड Return। तो एक्सपेक्टेड Return कैलकुलेट करने से पहले हमें डिसाइड करना है कि पी जीरो क्या रहेगा इस क्वेश्चन का। तो मार्केट प्राइस तो 106 है, बट इसके दो पार्ट है। एक है हमारा डिबेंचर जिसका रिडेम्पशन होने वाला है फेस वैल्यू के ऊपर, तो इसका वैल्यू भी हो जाएगा सिक्स रुपीज़। और अब इसमें जो बचा हुआ अमाउंट है वो है आपका इक्विटी शेयर का। तो इक्विटी शेयर का यहाँ पर अमाउंट क्या होता है, हंड्रेड एंड सिक्स माइनस सिक्स, तो आपका हंड्रेड रुपीज़ का हो जाता है इक्विटी शेयर का अमाउंट। तो इस क्वेश्चन में आपका पी जीरो रहने वाला है हंड्रेड, बिकॉज हमने यहाँ पर रिड्यूस कर दिया है आपका जो बोनस बोनस डिबेंचर आपको मिला है आपके ड्यूरेशन के अंदर। अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने चलते हैं। तो हमारे पास पी जीरो है, हमारे पास पी वन है, हमारे पास डिविडेंड है। सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे हम लोग इस क्वेश्चन पे Return. चलते हैं इस क्वेश्चन पे, एक नई शीट ऐड कर देता हूं मैं आपके लिए और इसको थोड़ा जूम कर देता हूं, थोड़ा ज़्यादा जूम हो गया है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें गिवन है यहाँ पर पी वन, तो पी वन हम ले लेंगे पहले, प्लस हमें गिवन है यहाँ पर पी जीरो जो कि सेम रहेगा, हमें गिवन है डिविडेंड भी। तो ये तीन चीज़ें जो हमें गिवन है, पहले इनको ले लेते हैं क्वेश्चन में से। तो पहली चीज़ है हमारी 115, 107, 97 and dividend is 953। 115, 107 and 97। P zero हमने अभी देखा कि पी जीरो हमारा 100 रहने वाला है सबके लिए। नेक्स्ट है डिविडेंड। तो डिविडेंड क्या रहेगा, डिविडेंड हमें गिवन है क्वेश्चन के अंदर जो कि है 9, 7 और 5। तो यहाँ पर आप देखेंगे डिविडेंड भी, तो ये सेम है 953। ओके, तो इसको हम अपडेट कर देते हैं 953 की तरह। अब हमें कैलकुलेट करना है Return. तो Return के लिए P one minus P zero चाहिए, प्लस डी करना रहेगा। तो P one minus P zero कितना होता है, 115 माइनस 100। तो ये हो गया हमारा P one minus P zero. Then इसमें हमें करना है डिविडेंड को ऐड और हमें कैलकुलेट करना है Return. तो जैसे ही आप इसमें डिविडेंड ऐड करेंगे, डिवाइड बाय 100 करेंगे, तो आपको मिल जाएगा इसका Return का परसेंट। तो यहाँ पर हम लिखते हैं Return का परसेंट, जो कि होगा आपका D plus P one minus P zero. Same हमें करना है तीनों के लिए कि D P one plus P one minus P zero. यह हो गया आपका Return, नॉट परसेंटेज में। अब हमें अगर Return परसेंटेज में चाहिए तो हमें इस अमाउंट को डिवाइड करना पड़ेगा हमारे पी जीरो के साथ। तो ये हो गया हमारा पी जीरो और इसको हम कर देते हैं परसेंट में ट्रांसफॉर्म ताकि समझने में थोड़ा इजी रहे। तो ये हो गया आपका रिटर्न का परसेंटेज इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। हमें कैलकुलेट करना है इस क्वेश्चन के अंदर एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न के लिए हमें क्या करना होगा, हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमारे प्रोबेबिलिटी के साथ। तो इसको हम यहाँ कॉपी करते हैं और यहाँ पर हमें चाहिए प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी का आंसर देखते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या है यहाँ पर, point two five, point five और point two five, point two five, point five and point two five. ये हमारी प्रोबेबिलिटी हो गई। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमें मिल जाएगा हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं इन खुद के साथ, तो हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न इस क्वेश्चन के अंदर आता है ट्वेल्व परसेंट, जो कि है एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारा, हमें इसमें कैलकुलेट करना है वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न, जो कि हमारा होने वाला है वेरिएंस। तो वेरिएंस हम चलते हैं कैलकुलेशन करने। तो वेरिएंस में आपको क्या करना होता है, तो वेरिएंस में आपको कुछ नहीं करना है, आपको सबसे पहले लेना है आपका रिटर्न और प्रोबेबिलिटी। तो हम यहाँ पर एक नई टेबल क्रिएट कर रहे हैं, रिटर्न और प्रोबेबिलिटी हमने यहाँ पर ले लिया है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब हमें क्या करना है, हमें इसको डेविएशन को कैलकुलेट करना है। तो डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है, डेविएशन होता है हमारा रिटर्न माइनस एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो रिटर्न मेरा यहाँ पर 24 है, इसमें से माइनस करना पड़ेगा एक्सपेक्टेड रिटर्न को, तो ये आ जाएगा आपका डेविएशन का आंसर। प्लस अब इस डेविएशन का हमें करना पड़ेगा स्क्वायर वेरिएंस कैलकुलेशन के लिए। तो डेविएशन का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेल्व का ट्वेल्व से, तो ये हो गया हमारे डेविएशन का स्क्वायर। अब नेक्स्ट जो पार्ट है हमारा वो है प्रोडक्ट का, कि deviation square multiply by probability करके आंसर क्या आ रहा है यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर लिया हमारा प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई बाय डेविएशन और इसको हम कर देते हैं सेम सब जगह। तो ये हो गया हमारा प्रोडक्ट का आंसर। तो इन सबको अगर हम टोटल कर दें तो आ जाएगा हमारा वेरिएंस। तो हमारा वेरिएंस इस केस में बनता है 72 का। अब हमें अगर निकालना है इसका स्टैंडर्ड डेविएशन तो हमें इसका केवल करना है स्क्वायर रूट।
तो इसका हम डाल देते हैं स्क्वायर रूट। तो इसका ये हो गया आंसर स्टैंडर्ड डेविएशन का। तो इस क्वेश्चन के अंदर हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न था ट्वेल्व परसेंट, वेरिएंस था सेवेंटी टू और हमारा जो रिस्क है स्टैंडर्ड डेविएशन है वो है eight point four eight percent. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, नेक्स्ट में पूछा है whether to also advise whether to accept the buyback offer और नॉट। तो बायबैक ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो हमें चेक करनी है वो है कि जो इंटरेस्ट रेट है हमारे डिबेंचर पे वो है टेन परसेंट। तो अगर हमें टेन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है हमारे डिबेंचर के ऊपर और जो मार्केट रिटर्न है जो हमने कैलकुलेट किया था वो है ट्वेल्व परसेंट। तो अगर आप इस कैलकुलेशन को फिर से देखें तो जो एक्सपेक्टेड रिटर्न हमने कैलकुलेट किया है वो है ट्वेल्व परसेंट और यहाँ पर हमें ऑलरेडी टेन परसेंट मिल रहा है, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। प्लस जो हमें रिटर्न मिल रहा है यहाँ पर उसमें रिस्क भी इन्वॉल्व है कि किसी महीने ज़्यादा हो सकता है, किसी महीने कम हो सकता है। तो एज पर स्टैंडर्ड डेविएशन जो इसका रिस्क है वो अराउंड eight point four eight percent है। तो अगर आपको इक्विटी मिल रहा है ट्वेल्व परसेंट विथ रिस्क और आपको अगर डिबेंचर मिल रहा है टेन परसेंट विदाउट एनी रिस्क, तो आप क्या प्रेफर करेंगे? तो इसका जो आंसर है वो थोड़ा डिपेंड वाला आंसर है कि हो सकता है कि हम ये इस सिनारे में ये परचेस करें और इस सिनारे में हम ये लोग ये प्रेफर करें। तो जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज हमें ध्यान में रखनी है वो है maturity of the debenture bond. तो maturity of debenture bond will decide कि क्या हमें इसको होल्ड करना चाहिए या हमें इसे बायबैक कर लेना चाहिए। तो अगर मान लीजिए इसका जो मैच्योरिटी बहुत लंबा है, मतलब बहुत टाइम तक चलने वाला है, पाँच साल का इसका मैच्योरिटी है, तो इस केस में अगर हम लोग बायबैक के लिए नहीं जाते हैं और इसको होल्ड करते रखते हैं तो हमें इसमें लॉस होगा, क्योंकि मार्केट रेट जो है ट्वेल्व परसेंट का मिलता है आपको आपका इन्फ्लेशन और या फिर आपका रिटर्न, और आपको यहाँ टेन परसेंट मिल रहा है। तो लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म के अंदर आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाता है। तो इसीलिए लॉन्ग टर्म के अंदर अगर आपको जाना है तो आपको बाय बायबैक एक्सेप्ट करके कैश ले लेना चाहिए, डिबेंचर के भरोसे नहीं रहना चाहिए, और आप जो पैसा आएगा उसको आप इन्वेस्ट कर सकते हो ट्वेल्व परसेंट के अंदर। तो लॉन्ग टर्म का आपका क्या ऑप्शन होना चाहिए? अगर लॉन्ग टर्म है तो लॉन्ग टर्म के लिए आपको क्या करना है, आपको लॉन्ग टर्म के लिए उसको होल्ड नहीं करना है और आपको उसको बायबैक के लिए दे देना है। तो आपको buy yes to buyback हो जाएगा यहाँ पर। अगर लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको होल्ड करना पड़ रहा है डिबेंचर तो इससे बढ़िया आप उसको बायबैक करवा लीजिए, आपको कैश मिल जाएगा, उस कैश को आप मार्केट में इन्वेस्ट करके ट्वेल्व परसेंट कमा सकते हैं। बट अगर मान लीजिए शॉर्ट पीरियड है, जैसे मान लीजिए एक साल है या छः महीने है, तो उस केस में आपको बायबैक करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आपको उसको होल्ड कर लेना चाहिए, क्योंकि एक साल का बहुत कम पीरियड का टाइम है जिसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं और रिस्क फ्री सिक्योरिटी है। तो शॉर्ट पीरियड के अंदर आपको उसको बायबैक नहीं करवाना है, और अगर आपका लॉन्ग पीरियड है मैच्योरिटी का तो आपको उसको बायबैक करवाना है। तो ये आपका लॉजिक रहेगा इस क्वेश्चन के आंसर के लिए। फटाफट से इसको वेरीफाई भी कर लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू के आंसर को।
तो क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर है वो चालू होता है हमारे एक्सपेक्टेड रिटर्न से, जो कि ट्वेल्व परसेंट है, जो कि हमारा भी सेम है। फिर जो उनका आता है वेरिएंस जो है सेवेंटी टू और स्टैंडर्ड डेविएशन जो है आपका एट पॉइंट फोर नाइन, जो कि हमारे आंसर से भी एकदम मैच करता है। अब जो लास्ट पार्ट है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि उन्होंने क्या लिखा है बायबैक के बारे में। तो उन्होंने लिखा है कि mister X finance company offer the buyback of debenture at face value, मतलब फेस वैल्यू पे बायबैक गया था। There is reasonable ten percent rate of interest compare to expected return of twelve percent, मतलब मार्केट की एक्सपेक्टेशन ट्वेल्व परसेंट है बट डिबेंचर पे हमें टेन परसेंट तो मिल ही रहा है। Considering the dividend rate and market price of the credit worthiness company seems to be very good. तो डिविडेंड और मार्केट प्राइस के बेसिस पे हम बोल सकते हैं कि कंपनी का क्रेडिट वर्दीनेस बहुत बढ़िया है, तो डिबेंचर में डिफॉल्ट होने के चांसेस या डिबेंचर में रिस्क होने के चांसेस बहुत ज्यादा कम है। Decision regarding buyback should be taken considering the maturity period and opportunity. If maturity period is low, अगर मैच्योरिटी पीरियड बहुत कम है तो बायबैक की जरूरत नहीं है, say up to one year, better to wait otherwise to opt for buyback. तो आप वेट करिए मैच्योरिटी कंप्लीट होने का, इससे बढ़िया आप बायबैक करें। अगर पीरियड ज़्यादा है तो आप बायबैक के लिए जा सकते हैं, फिर जो पैसा आएगा उसको आप इक्विटी में इन्वेस्ट करके ज़्यादा रिटर्न कमा सकते हैं। तो ये हो गया आपका आंसर सेकंड क्वेश्चन का भी। अब चलते हैं हम लोग वापस हमारे कंसेप्ट नोट्स की तरफ। तो हमने सॉल्व किए हमारे दोनों क्वेश्चंस टीवाई के वन टू रिटर्न्स और रिस्क के बेसिस पे। अब चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे जो कि है हमारा Covariance. तो Covariance क्या होता है? तो अगर आप केवल नाम से समझने की कोशिश करेंगे, Covariance मतलब आप को मतलब दो चीजों का वेरिएंस कंपेयर कर रहे हैं या फिर आप मेजर कर रहे हैं कि दो चीजों के बीच में क्या रिलेशनशिप है। इसका अगर डेफिनेशन पढ़े तो is a measure of how returns of two security move together. मतलब अगर आपके पास दो सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी ए और सिक्योरिटी बी, तो वो दोनों एक साथ कैसे मूव करेगी, उसका नाम है covariance. In case of return of two security move in same direction, covariance is said to be positive. अगर दोनों एक ही डायरेक्शन में बढ़ रही है, मतलब अगर एक बढ़ता है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, एक अगर गिरता है तो दूसरा भी गिर रहा है, तो इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव Covariance. और अगर if the return of the two security move in opposite direction, अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, मतलब एक बढ़ा और एक घट गया, और या फिर एक घटा और दूसरा बढ़ गया, तो इस केस के अंदर आपका जो Covariance है वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि इसमें इनवर्स रिलेशनशिप एस्टेब्लिश होता है। And if the movement of return are independent of each other, covariance would be close to zero. And अगर आपके केस के अंदर जो भी आपके मूवमेंट हुए हैं इंडिपेंडेंट है, और जो आपका मान लीजिए स्टॉक ए बढ़ता है बट स्टॉक बी के अंदर कुछ भी नहीं होता है, या फिर स्टॉक बी बढ़ता है और स्टॉक ए में कुछ भी नहीं होता है, तो अगर दोनों के बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं है तो उस केस में आपका Covariance जीरो हो जाएगा और उस केस में आपके जो सारे मूवमेंट्स है वो सब इंडिपेंडेंट बोले जाएंगे।
अब सर Covariance का फॉर्मूला कैसा होता है, इसको कैसे कैलकुलेट करना है? तो Covariance का फॉर्मूला आपका बहुत सिमिलर है वेरिएंस के अकॉर्डिंग ही। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सिग्मा मतलब सम करना है। पहले आपको स्टॉक एक्स का जो डेविएशन उसका सम करना है, फिर स्टॉक वाई के डेविएशन का सम करना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है और डिवाइड बाय एन करना है which is number of year. और अगर प्रोबेबिलिटी वाला क्वेश्चन है तो आपको क्या करना है, सेम चीज x minus x bar y minus y bar का मल्टीप्लाई करके सम करना है और इसको प्रोबेबिलिटी से भी मल्टीप्लाई करना है। तो ये आपका फॉर्मूला रहेगा अगर आपका रहता है प्रोबेबिलिटी वाला डिस्ट्रीब्यूशन, और अगर आपका रहता है हिस्टोरिक वाला डिस्ट्रीब्यूशन तो आपको ये फॉर्मूला फॉलो करना है। दोनों बहुत ही लॉजिकल और बहुत सिंपल है कि आपको डेविएशंस जो स्टॉक स्टॉक एक्स के हैं और जो डेविएशन आपके स्टॉक वाई के हैं दोनों को मल्टीप्लाई करना है, उसको फिर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके आपको मिल जाएगा आपका Covariance का नंबर। तो यहाँ पर हम देखते हैं क्या क्या मतलब है। Covariance mean security A and B, यहाँ पर दिया है sigma x minus x bar into y minus y bar, जिसका मतलब है sum total of joint deviation annual return from expected return. तो यहाँ पर आपका जॉइंट डेविएशन है x माइनस एक्स बार का और y माइनस वाई बार का, दोनों के डेविएशन को अगर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आपका बनता है joint deviation from the expected return. यहाँ पर n का मतलब है नंबर ऑफ एनुअल रिटर्न और p का मतलब है प्रोबेबिलिटी। अब इसके साथ और क्या फॉर्मूले है Covariance कैलकुलेट करने के, तो ये तो है हमारा एकदम बेसिक या फंक्शनल फॉर्मूला। इसके अलावा भी हमारे कुछ फॉर्मूला है based on the correlation coefficient and the beta. तो इन दोनों को हम लोग नेक्स्ट चीज में डिस्कस करने वाले हैं, तो उसी टाइम हम ये फॉर्मूले को भी डिस्कस कर सकते हैं। अब सर अगर इसका क्वेश्चन आ जाए Covariance कैलकुलेट करने का तो इसको करना कैसे कैलकुलेट, तो इसका भी यहाँ पर आंसर दिया है कि पहले तीन कॉलम आपको बनाने स्टॉक एक्स के, नेक्स्ट तीन कॉलम आपको बनाने स्टॉक वाई के, और लास्ट में आपको दोनों को करना है प्रोडक्ट ऑफ डेविएशन, दोनों को करना है आपको मल्टीप्लाई ताकि आपको मिल सके दोनों का Covariance. यहाँ पे सबसे पहले आपको रिटर्न लेना है, फिर डेविएशन लेना है आपका बेस्ड ऑन एक्सपेक्टेड रिटर्न, फिर उस डेविएशन का आपको करना है स्क्वायर। तो जैसा हमने पहले भी देखा था कि स्क्वायर करने का पर्पस क्या है, स्क्वायर करने का पर्पस यही है कि जो चेंजेस है वो एक दूसरे को ऑफसेट ना करे। तो इस तरह से आपको सेम वाई के लिए करना है और फिर आपको यहाँ पर एंड में एक प्रोडक्ट करना है आपके डेविएशन एक्स का और डेविएशन वाई का, ताकि आपका Covariance इजीली कैलकुलेट हो पाए। तो ये बात हो गई। अब यहाँ पर एक मिस्टेक रजिस्टर का पॉइंट दिया है that generally in few question square matrix of covariance is given. In such cases the covariance of security A with itself is equal to variance of security A, that is covariance A A equal to variance of A. तो Covariance जनरली दो सिक्योरिटी का एक दूसरे के साथ होता है। अगर हम लोग एक सिक्योरिटी का वेरिएंस खुद ही के साथ कराएंगे तो वो Covariance नहीं, वो आपका वेरिएंस बन जाएगा। इसके लिए यहाँ पर टी वाई के 17 का रेफरेंस दिया है, तो क्विकली एक बार चेक करके देख लेते हैं कि क्या क्वेश्चन है और क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। तो टेस्ट नॉलेज का क्वेश्चन नंबर 17 पे चलना है हमें।
तो ये हमारे टेस्ट नॉलेज का क्वेश्चन नंबर 17 है, जहाँ पर आपको Covariance ऑफ रिटर्न भी मिला है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, इसको एनालाइज करेंगे, समझने की कोशिश कर सकते हैं, तो म्यूचुअल फंड एक्स का म्यूचुअल फंड एक्स के साथ जो Covariance है वो 4.8 है। इसका मतलब क्या हुआ, कभी भी एक स्टॉक का खुद के दूसरे स्टॉक के साथ Covariance नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये है कि ये जो नंबर आप देख रहे हैं ये Covariance नहीं, ये वेरिएंस है आपके म्यूचुअल फंड एक्स का। तो खुद का खुद से Covariance होता है आपका वेरिएंस। जैसे म्यूचुअल फंड वाई का म्यूचुअल फंड वाई के साथ 4.250, ये होता है आपका वेरिएंस। मिक्स का मिक्स के साथ 3.100, ये होता है आपका वेरिएंस। बाकी सब जो है आपके Covariance के काम के हैं, जैसे म्यूचुअल फंड एक्स का म्यूचुअल फंड वाई का 4.3 है, तो ये आपका काम आएगा आपके इस कैलकुलेशन के अंदर वेरिएंस मैट्रिक्स में। तो इसको मैं मार्किंग को निकाल देता हूँ। जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने आएंगे तब हम इसको और चेक करेंगे डिटेल के अंदर। अभी हम इसको रिमूव कर देते हैं। तो ये तो हमारा मिस्टेक पॉइंट था कि अगर आपको कभी मैट्रिक्स मिलती है तो मैट्रिक्स में आपको ये बात ध्यान रखनी है, covariance of A with A is equal to variance and that is much better option. अब इसके बेसिस पे कौन सा क्वेश्चन नंबर बेस्ड है, वो है क्वेश्चन नंबर TYK 6। चलते हैं हम लोग TYK 6 के ऊपर। जो हमारा TYK 6 दे रखा है यहाँ पर, ये हमारे मई 22 एग्जाम के अंदर भी आया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 6 का ए। देखते हैं यहाँ पर क्या बातें हुई है। यहाँ पर historical rate of return of two security given है, मतलब हिस्टोरिकल वाला केस है ये। For past 10 year calculate the covariance and correlation coefficient of the two securities. यहाँ पर हमें correlation coefficient and covariance calculate करना है। Correlation Coefficient हमने अभी तक नहीं पढ़ा है, बट हम लोग हमारे कंसेप्ट नोट्स में कवर करेंगे और उसके बाद हम लोग इसको आंसर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग Correlation Coefficient का कंसेप्ट कंप्लीट कर लेते हैं और इसी के बाद हम लोग जाते हैं वापस इस क्वेश्चन के ऊपर। तो Correlation क्या होता है? Correlation Covariance का ही एक छोटा सा पार्ट है। मतलब जो आपने Covariance देखा वैसा ही हमारा Correlation भी है। Correlation क्या करता है, वो मेजर करता है extent to which two variable are related. तो दो वेरिएबल कितना रिलेटेड है वो ये मैच करता है। एंड Covariance में आपके पास होता है value from minus one to plus one. अगर आपका Covariance प्लस वन आता है, इसका मतलब क्या है कि आपका जो स्टॉक ए है अगर वो 10% बढ़ेगा तो आपका स्टॉक बी है वो भी 10% बढ़ेगा, क्योंकि दोनों में एकदम पॉजिटिव Correlation है। तो इस केस को बोलते हैं प्लस वन। अगर इसका माइनस वन आता है Correlation, इसका मतलब क्या है, अगर स्टॉक ए 10% बढ़ता है तो स्टॉक बी 10% गिरेगा, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे, इसलिए इसको बोलते हैं माइनस का वन। एंड if अगर Correlation का Coefficient जीरो आता है, इसका मतलब दोनों का एक दूसरे पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है।
तो आई होप कि आप समझ रहे होंगे कि कोरिलेशन कोएफिशिएंट का मतलब क्या है। जनरली ये यूज क्या होता है to measure the extent two variables are related, मतलब कि किस हद तक स्टॉक ए और स्टॉक बी एक दूसरे से रिलेटेड है, इसके लिए हम लोग यूज करते हैं हमारा कोरिलेशन कोएफिशिएंट। अब इसका फॉर्मूला क्या है, इसका भी बहुत सिंपल फॉर्मूला है। अगर आपने Covariance कैलकुलेट कर लिया था ऊपर, तो आपको Covariance को डिवाइड करना है आपके स्टैंडर्ड डेविएशन ए से एंड स्टैंडर्ड डेविएशन बी से, ताकि आपको मिल जाए आपका कोरिलेशन का आंसर। तो सेम चीज यहाँ लिखिए आर ए बी, तो सारे कोरिलेशन कोएफिशिएंट को हम आर से डिनोट करते हैं। Correlation coefficient between security A and B, then cov A B मतलब covariance between security A and B, then sigma A sigma B मतलब standard deviation of security A, standard deviation of security B. यहाँ पर एक फॉर्मूला और दे रखा है, जिस फॉर्मूले को हम बाद में कवर करेंगे क्योंकि ये Beta रिलेटेड है और Beta अभी तक हमने यहाँ पर पढ़ा नहीं है। इसके बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट दे रखे हैं हमें जो मिस्टेक पॉइंट्स कर सकते हैं हम लोग। If correlation between security and market is given then correlation between each security can be calculated as follow. तो अगर हमें गिवन है correlation between security and the market, हमारे पास दो सिक्योरिटी है ए और बी, और जो मुझे कोरिलेशन गिवन है वो है ए का मार्केट से और बी का मार्केट से। अब मुझे चाहिए कोरिलेशन ए का बी के साथ। तो how to get the correlation for A and B is for this case you can just multiply the correlation of A with market and correlation of B with market, then you will get the correlation of A and B. This is the process and same is mentioned here that RAB equal to RAM into RBM and correlation between security A and B, A and market and B and market. If correlation of a stock is given but it is not mentioned that it is with market or other stock, then assume it is correlation with market. तो अगर आपको मिलता है कोई कोरिलेशन का अमाउंट क्वेश्चन के अंदर बट ये मेंशन नहीं है कि कोरिलेशन विद सिक्योरिटी है या मार्केट है, तो आपको मानना है कि ये कोरिलेशन विद मार्केट है। और इसका आप यहाँ पर एक इलस्ट्रेशन वन देख सकते हैं पेज नंबर 6.35 के अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो हमने यहाँ पर अब कोरिलेशन कोएफिशिएंट का कंसेप्ट भी कवर कर लिया है। अब हम लोग रेडी हैं इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए स्टडी मैट के। यहाँ पर सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना है Covariance, जो कि बहुत सिंपल है। फिर हम कैलकुलेट करेंगे कोरिलेशन कोएफिशिएंट। तो मैं आपको लेके चलता हूँ एक्सेल पे। उससे पहले हम लोग ट्राई करते हैं यहाँ से अगर कॉपी कर पाए तो हम नंबर्स। तो चलते हैं हम लोग हमारे एक्सेल के ऊपर। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो अगेन यहाँ पर एक्सेल से थोड़ा जल्दी हो जाएगा हमारा काम, तो सेम चीज़ फॉलो करने वाले हैं। यहाँ पर 10 साल का दिया है हमें डेटा, सिक्योरिटी 1 और सिक्योरिटी 2 का Covariance कैलकुलेशन यहाँ पर करना है। सिक्योरिटी 1 को हम यहाँ लिख देते हैं, चलो एस वन, और यहाँ के सारे के सारे रिटर्न हमको यहाँ पर लेने पड़ेंगे यहाँ से वहाँ। तो ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग काम है, मैं फटाफट से सारे के सारे रिटर्न का डेटा ले लेता हूँ। Twelve eight seven fourteen, twelve eight seven fourteen, sixteen fifteen eighteen, sixteen, fifteen, eighteen, twenty, sixteen, twenty two. तो यहाँ पर हमने सारा डेटा ले लिया है सिक्योरिटी वन का। सिमिलरली सिक्योरिटी टू का डेटा भी मैं ले लेता हूँ यहाँ पर रिटर्न्स का, बीस, बाईस, चौबीस, बीस, eighteen, fifteen, twenty, twenty four, twenty five, twenty two और twenty. So now we have both the types of return and यहाँ पर टेन ईयर का गैप दे रखा है। For covariance what we have to do, let's again understand. तो यहाँ पर इन दोनों रिटर्न को हम थोड़ा दूर दूर कर लेते हैं। Covariance के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, Covariance के लिए हमें सबसे पहले सारे के सारे रिटर्न्स का सम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर वन फोर्टी एट आता है और यहाँ पर आता है इसका टू हंड्रेड टेन। अब इसको हम लोग अगर डिवाइड करते हैं नंबर ऑफ ईयर से, जो कि है टेन, तो ये होता है हमारा एवरेज रिटर्न। तो वन फोर्टी फोर्टीन पॉइंट एट है हमारा average return. Similarly security two का जो हमारा एवरेज रिटर्न बनेगा वो है हमारा ट्वेंटी वन परसेंट। तो हमारे पास सिक्योरिटी वन और सिक्योरिटी टू का अब एवरेज रिटर्न अवेलेबल है। हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पर Covariance. तो Covariance के लिए नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा डेविएशन कैलकुलेट करना। तो डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी वन यहाँ लिखते हैं। तो डेविएशन के लिए हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर रेगुलर रिटर्न को माइनस करना है हमारे एक्सपेक्टेड रिटर्न के साथ। तो ये हो गया हमारा deviation for security one. Similarly deviation for security two हमें करना है, इसके लिए हमको माइनस करना पड़ेगा यहाँ पर एफ का फोर्टीन। तो ये हमारा सिक्योरिटी टू का डेविएशन हो चुका है यहाँ पर, जो कि हम यहाँ मेंशन कर देते हैं। नाउ अब क्या नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा Covariance कैलकुलेट करने के लिए, दोनों के डेविएशन को एक दूसरे से मल्टीप्लाई करना है एंड देन उसको हमें डिवाइड करना है नंबर ऑफ रिटर्न से। So we will multiply deviation of security one with deviation of security two, दोनों को मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारा सिक्योरिटी वन का डेविएशन हो गया, सिक्योरिटी टू का डेविएशन हो गया, और इसको कर लेते हैं नीचे तक कॉपी। अब इसका सम कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारा आता है डेविएशन का आंसर पॉइंट एट। तो फटाफट से एक बार इसको वेरीफाई भी कर लेते हैं कि जो हमने कैलकुलेट किया है वो सही है कि नहीं है। या तो यहाँ पर हमें Covariance कैलकुलेट करना था। अब मैं आपको लेके चलता हूँ फटाफट से क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर हमारा Covariance बिल्कुल सही आया है, जो कि हमारा पॉइंट एट। अब जो नेक्स्ट पार्ट है हमारा इसके अंदर वो है Correlation Coefficient को कैलकुलेट करना। तो ये हमारा सम हो गया है यहाँ पर, और इसको जैसे ही हम डिवाइड बाय टेन करेंगे यहाँ पे तो ये हो गया है हमारा पॉइंट एट का Covariance. यहाँ पर मैं आपके लिए नोट कर देता हूँ, ये हमारा Covariance है। अब Covariance तो हमारा आ चुका है। Covariance हमने कैसे कैलकुलेट किया है, हमने पहले सिक्योरिटी वन का डेविएशन लिया है, सिक्योरिटी टू का डेविएशन लिया है, दोनों को मल्टीप्लाई किया है और डिवाइड बाय एन करते ही हमें आंसर मिल चुका है पॉइंट एट। तो यहाँ पर इसको अगर लिखे हम फॉर्मूले में sigma x minus x bar y minus y bar divide by n, तो ये हमारा Covariance आया है यहाँ पे पॉइंट एट का। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमें यहाँ पर ध्यान रखने की चीज़ है वो ये है कि हमें यहाँ पर Correlation Coefficient भी यूज़ करना है। तो हमें Correlation Coefficient कैलकुलेट करना है, जिसका फॉर्मूला होता है covariance divide by standard deviation of x और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई। तो दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन से हमें इसको डिवाइड करना है, तब जाके हमें मिलेगा इसका Correlation Coefficient. तो यहाँ पर चलते कैलकुलेशन ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन। तो हमारे पास डेविएशन तो है सिक्योरिटी वन का, हमें इसका डेविएशन का स्क्वायर चाहिए फॉर कैलकुलेटिंग द वेरिएंस. तो यहाँ पर इसका स्क्वायर करेंगे हम लोग, ये इसका स्क्वायर हो चुका है। अब इसका सम करेंगे हम लोग, तो इसका सम डिवाइड बाय टेन करते ये होगा हमारा वेरिएंस। तो ये हमारा वेरिएंस x हो गया है और ये हमारा x बार था, ये हमारा y बार था। सेम स्टेप हमें यहाँ पर सिक्योरिटी टू के लिए करना है, जो भी डेविएशन है उसका स्क्वायर करना है फॉर सिक्योरिटी टू। तो यहाँ पर सिंपल सा प्रोसेस, इसका स्क्वायर कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्क्वायर हो चुका है। अब इसका सम करने पे और डिवाइड बाय टेन करते ही हमें मिल जाएगा इसका stand variance of x and variance of y. ये दोनों का वेरिएंस आ चुका है हमारे पास। अब इस वेरिएंस को कन्वर्ट करेंगे हम लोग हमारे स्टैंडर्ड डेविएशन में। तो करने के लिए हमें इसका रूट करना है, तो यहाँ पर मैं इसका रूट कर देता हूँ एक्सेल में। तो यहाँ पर इसका स्टैंडर्ड डेविएशन है 4.55 एंड यहाँ पर इसका स्टैंडर्ड डेविएशन है 2.88। एक मिनट, इसको यहाँ से हटा देते हैं। तो ये दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन आ चुका है। अब हमें आर कैलकुलेट करना है, तो आर के लिए क्या करना है, Covariance जो कि यहाँ गिवन है, Covariance हमारा है माइनस पॉइंट एट।
डिवाइड बाय दोनों के स्टैंडर्ड डेविएशन से। तो एक का स्टैंडर्ड डेविएशन है 4.55, तो 4.56 इंटू 2.89। तो इसको सॉल्व करते ही हमें मिल जाएगा हमारा आंसर। तो यहाँ पर मैं लिख के कर देता हूँ इसको सॉल्व। तो minus zero point eight divide by bracket four point five six into two point eight nine. तो ये हमारा आ चुका है यहाँ पे आर का वैल्यू माइनस का पॉइंट जीरो सिक्स। सेम हम यहाँ वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या क्या आंसर आए हैं। सबसे पहले हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन आया है 4.56, तो ये हमारा आंसर मैच हो चुका है। फिर हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन 2 आया है 2.90, तो ये हमारा यहाँ पे भी मैच हो चुका है। और फिर जो हमें कैलकुलेट करना है वो है हमें आर का वैल्यू। तो आर का वैल्यू हम चेक करते हैं यहाँ पे कहाँ पर गिवन है। तो आर का वैल्यू ये रहा गिवन, जो कि है माइनस का पॉइंट जीरो सिक्स जीरो फाइव। तो ये सेम आंसर हमें भी यहाँ पर मिल चुका है। सेम स्टेप्स हमने यहाँ फॉलो किए हैं जो कि ICAI ने फॉलो करे हैं। तो आपको भी यही बातें ध्यान रखनी है कैलकुलेशन करते टाइम। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो ICAI का आंसर है, यहाँ पर ईयर गिवन है, रिटर्न गिवन है, देन यहाँ पर डेविएशन कैलकुलेट हुआ है, फिर डेविएशन का स्क्वायर कैलकुलेट हुआ है। सिमिलरली सेकंड स्टॉक के रिटर्न, डेविएशन, डेविएशन का स्क्वायर और product of deviation. Same steps आपको ही फॉलो करने हैं और हमारे कंसेप्ट नोट्स के अंदर भी सेम स्टेप्स गिवन है। तो यहाँ पर अगर आप जब टेबल देखेंगे तो टेबल में भी same stock X, stock Y और दोनों का प्रोडक्ट यहाँ पर गिवन है। तो ये हो गया हमारे question on test your knowledge. अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, जो कि है हमारा Coefficient of determination. तो ये Coefficient of determination क्या होता है? तो Coefficient of determination कुछ नई चीज नहीं है, जो आपका Coefficient of Correlation है, अगर आप उसका स्क्वायर कर देंगे तो आपका आता है Coefficient of determination. अब इसका मतलब क्या होता है? तो Coefficient of determination का मतलब ये होता है कि जो भी आपका वैल्यू आया, मान लीजिए 18% वैल्यू आया आपका Coefficient of determination का, इसका मतलब ये है कि जो भी स्टॉक के अंदर रिस्क है उसमें से 18% रिस्क जो है वो है मार्केट के ऊपर डिपेंडेंट। मतलब अगर मार्केट बढ़ेगा तो जो आपका स्टॉक है वो 18% उसमें रिस्क है कि वो भी उसके साथ बढ़ेगा। अगर मार्केट घटेगा तो 18% चांस है कि आपका जो 18% रिस्क है कि आपका जो स्टॉक है वो भी मार्केट के साथ घटेगा। तो ये होता है आपका Coefficient of determination, जो आपको बताता है कि आपका टोटल रिस्क जो है, जो आपका टोटल वेरिएंस है, उसमें से कितना परसेंट ऑफ रिस्क आपका मार्केट से है और कितना परसेंट ऑफ रिस्क आपका खुद के स्टॉक से रिलेटेड है। खुद के स्टॉक से रिलेटेड मतलब, मतलब आपके जो परफॉर्मेंस है, आपके जो की मैनेजमेंट पर्सोनल्स हैं, आपके जो टारगेट्स हैं, उसको बोलते हैं हमारे अनसिस्टमेटिक रिस्क या फिर other than the systematic risk. Systematic risk आपका क्या रहेगा?
आर स्क्वायर मतलब Coefficient of determination, जितना भी आपका Coefficient of determination है उसका मतलब उतना परसेंट आपका सिस्टमेटिक रिस्क है और जो आपका बैलेंस है वो आपका अनसिस्टमेटिक रिस्क होता है। अब इसको डिटेल में पढ़ लेते हैं एक बार। ये होता है square of coefficient of correlation, मतलब आर जो हमने ऊपर कैलकुलेट किया उसका स्क्वायर कर देंगे तो आपको मिल जाएगा coefficient of determination. Give the percentage of variation in the security return explained by the variation of market index, मतलब परसेंटेज ऑफ सिक्योरिटी रिटर्न जो कि डिपेंडेंट है हमारे मार्केट के इंडेक्स पे। इस पे एक एग्जांपल भी गिवन है कि कंपनी एक्स का अगर डिटर्मिनेशन 0.18 है, मतलब 18% of variation is explained by the variation of the index, मतलब जो भी आपका मूवमेंट हुआ है उसमें से 18% मूवमेंट आपके इंडेक्स की वजह से हुआ है, बाकी का जो 82% है वो आपका मूवमेंट हुआ है कंपनी के परफॉर्मेंस की वजह से। And 82% is not explained by index means it is stock specific और परफॉर्मेंस ऑफ द स्टॉक। यहाँ पर सेम फॉर्मूला गिवन है, Coefficient of determination कैसे कैलकुलेट हो, हो सकता है, systematic risk divide by total risk. Total risk यहाँ पर होता है हमारा वेरिएंस और सिस्टमेटिक रिस्क आपको यहाँ पर मिलेगा क्वेश्चन के अंदर। तो आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको मिल जाएगा आपका Coefficient of determination या फिर square of correlation of coefficient. तो ये हो गया सिंपली, सिंपल लैंग्वेज में हमारा Coefficient of determination. अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। तो नेक्स्ट पार्ट है हमारा Beta. तो अब Beta क्या होता है, और बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है हमारे पूरे AFM के सब्जेक्ट के लिए। तो Beta का बहुत सिंपल शब्दों में ये मतलब होता है कि मार्केट में कुछ चेंज होगा तो उससे आपके स्टॉक में कितना चेंज होगा। अगर मार्केट मान लीजिए 1% बढ़ता है, आपका स्टॉक 2% बढ़ता है, इसका मतलब ये है कि आपका स्टॉक का Beta प्लस टू है। सेम चीज अगर आपका मार्केट 1% बढ़ता है और आपका स्टॉक 2% गिर जाता है तो आपका Beta माइनस टू है। तो इसका मतलब क्या है, Beta होता है percentage change in the stock divide by percentage change in the market. मतलब मार्केट में चेंज होने की वजह से आपके स्टॉक में कितना चेंज हुआ है वो आपके स्टॉक का Beta है। इसको एक बार रीड कर लेते हैं। Is calculated from the historical data, मतलब इसका कैलकुलेशन आपके जो पास्ट ट्रेंड है उसके बेसिस पे किया जाता है। To measure the systematic risk of a security, ताकि हम एक सिस्टमेटिक रिस्क, जो सिस्टमेटिक रिस्क है वो है risk attributed to the index, मतलब इंडेक्स के मूवमेंट की वजह से आपके स्टॉक में कितना मूवमेंट होगा, इंडेक्स के अंदर रिस्क से आपके स्टॉक में कितना रिस्क है, वो होता है आपका Beta. It's a historical measure of systematic risk. For example, when market return move up by 6%, stock with beta of 2 would find its return moving up by 12%. अगर आपका Beta 2 है और मार्केट 6% बढ़ चुका है तो उसका 2 टाइम्स आपका खुद का स्टॉक बढ़ने वाला है जो कि 12% है। और सिमिलरली अगर मार्केट गिरता है तो आपका स्टॉक भी साथ में गिरने वाला है।
Now here it is very important to note that a security can have betas that are positive, negative or zero. So we can have all three types of beta. If it is positive then market बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, अगर ये नेगेटिव है मार्केट बढ़ेगा तो आपका स्टॉक गिरेगा, अगर ये जीरो है तो आपके स्टॉक पे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है मार्केट के बढ़ने का या गिरने का। तो सेम चीज यहाँ पर लिखी है, positive beta dependent on the market return and moves in the direction, same direction में मूव होगा। यहाँ पर लिखा है मूव्स इन अपोजिट डायरेक्शन अगर नेगेटिव है, और जीरो Beta है that return is independent, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ेगा उसके मूवमेंट से अपने स्टॉक को। अब beta equal to one indicate that security has a risk as that of market. अगर Beta वन है मतलब मार्केट जितना रिस्क है, मार्केट अगर एक, एक परसेंट बढ़ा तो हमारा स्टॉक भी एक परसेंट बढ़ेगा, तो सेम रिस्क यहाँ पर मेंटेन होने वाला है। Beta ग्रेटर देन वन है मतलब अबव एवरेज रिस्क है, Beta लेस देन वन है मतलब बिलो मार्केट रिस्क है। तो ये हो गया हमारा थोड़ा एनालिसिस Beta के बारे में या Beta की अंडरस्टैंडिंग के बारे में। अब चलते हैं इसके कैलकुलेशन के ऊपर कि कैलकुलेशन कैसे होता है इसका। हमारा जो सिंपल फॉर्मूला है Beta कैलकुलेशन का वो है Covariance डिवाइड बाय हमारा मार्केट का वेरिएंस। तो बहुत सिंपल फॉर्मूला है क्योंकि यहाँ पर हम लोग Covariance ले रहे हैं मार्केट का और स्टॉक का, डिवाइड बाय वेरिएंस कर रहे हैं हम लोग पूरे मार्केट का, क्योंकि जो भी मूवमेंट हम चेक करने वाले हैं वो मार्केट से चेक करने वाले हैं, इसलिए नीचे जो आएगा वो आएगा आपका मार्केट का वेरिएंस। नेक्स्ट जो इसका फॉर्मूला है वो है कि coefficient of correlation multiply by standard deviation of X multiply by standard deviation of market divide by standard deviation of market. तो यहाँ पर अगर आप काटेंगे तो यहाँ पर आपका स्टैंडर्ड डेविएशन कट जाएगा, तो इसका आप लिख सकते हैं R into standard deviation of X, one minute, इसको लिखने का एक तरीका और क्या हो गया, R equal to standard deviation of X divide by, sorry ये भी गलत हो गया, इसको लिखने का मौका कैसा है, beta equal to equal to R into standard deviation of X divide by standard deviation of market. तो ये इसका एक फॉर्मूला हो गया कि अगर आपको Beta कैलकुलेट करना है तो आपको केवल correlation coefficient, standard deviation of X, standard deviation of market चाहिए और आप Beta कैलकुलेट कर सकते हो। सेम यहाँ पर भी गिवन है। अब यहाँ पर Covariance ऑफ एक्स और एम है, तो Covariance से जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें मार्केट का और स्टॉक का Covariance चाहिए होगा। सिमिलरली Correlation भी हमें मार्केट और स्टॉक का Correlation चाहिए होगा। स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट का, स्टैंडर्ड डेविएशन हमें मार्केट का, स्टॉक का और मार्केट का चाहिए रहेगा यहाँ पर। सेकंड मेथड क्या है यहाँ पर, ये तो सिंपल फॉर्मूला मेथड था। सेकंड मेथड है कि if return of two period of stock X and market is given in question, अगर आपको गिवन है कि यहाँ पर जो एक तो आपका स्टॉक है, एक आपका मार्केट है, आपके स्टॉक का प्राइस था टेन रुपीज़ जो हो गया ट्वेंटी रुपीज़, आपका मार्केट जो था वो चल रहा था हंड्रेड पे और वो हो चुका है टू हंड्रेड। अगर आपको ऐसा डेटा गिवन है स्टॉक का और मार्केट का और आपको Beta कैलकुलेट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको change in market divide by change in stock करना है और आपको Beta मिल जाएगा। तो चेंज इन मार्केट कितना हुआ है, मार्केट हंड्रेड का टू हंड्रेड हुआ है, मतलब हंड्रेड परसेंट का हाइक है, और आपका सेम चीज टेन का ट्वेंटी हुआ है, मतलब हंड्रेड परसेंट का हाइक है।
तो इस केस में आपका Beta हो जाएगा वन, क्योंकि दोनों के अंदर चेंज बराबर हुआ है। इसका फॉर्मूला क्या है, change in security return divide by change in market return. तो सेम चीज आप यूज करके इसका Beta कैलकुलेट कर सकते हो। अब यहाँ पर क्वेश्चन कौन कौन से बेस है इसके ऊपर, क्वेश्चन नंबर एट, नाइन और ten. So if after calculating beta the question asks for observation, then calculate the required return based on CAPM and compare it with actual return to advice on buy sell TYK8. यहाँ पर क्या लिखा है कि यहाँ पर मिस्टेक रजिस्टर में लिखा है कि अगर cal-, Beta कैलकुलेट करने के बाद क्वेश्चन में लिखा है कि ऑब्जर्वेशन दो, तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में आपको कैलकुलेट करना है required return based on CAPM। तो CAPM के बेसिस पे आपको रिक्वायर्ड रिटर्न कैलकुलेट करना है। CAPM क्या है, CAPM एक फॉर्मूला है जिसको हम लोग जनरली लिखते हैं return equal to mark risk free return plus beta into risk premium. तो and risk premium is market का रिस्क माइनस मार्केट का return minus risk free return. तो ये हमारा CAPM होता है जिसको हम आगे डिस्कस करने वाले हैं कि CAPM का फॉर्मूला क्या होता है। तो अगर आपसे पूछा है Beta कैलकुलेट करने के बाद कि आप ऑब्जर्वेशन दीजिए, तो ऑब्जर्वेशन देने के लिए आपको CAPM use करके आपको आपका रिटर्न कैलकुलेट करना है और दोनों कंपेयर करके बताना है कि बाई सही रहेगा कि सेल सही रहेगा इस पर्टिकुलर स्टॉक का। तो इसके लिए हमें क्वेश्चन नंबर एट, नाइन और टेन देखने हैं। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट, नाइन और टेन के लिए। हम लोग एक बार टाइम चेक कर लेते हैं कि क्या टाइम चल रहा है। तो हमारे पास अभी भी टाइम है सॉल्व करने का, तो हम लोग फटाफट से ये क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं।